Good morning everyone. आज हम देखने वाले हैं, देखो Police Rank, पुलिस विभाग की रैंक हम कैसे पहचानेंगे कि कौन व्यक्ति किस रैंक का है, कौन सा अधिकारी किस रैंक का है। अगर आप मान लीजिए आप किसी भी police service, ठीक है, या फिर आप किसी भी सीएपीएफ, पैरामिलिट्री फोर्स या डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं या नहीं भी कर रहे हैं, तो भी आपको ये वीडियो देखनी चाहिए। आपको शोल्डर बैज देखते ही पता हो जाना चाहिए कौन सा अधिकारी किस रैंक का है। तो देखो, यहाँ तक की रैंकें तो सभी लोगों को याद रहती हैं, यहाँ से ऊपर वाली रैंकें पहचानना बड़ा मुश्किल हो जाता है बच्चों के लिए, और ज्यादातर लोग यहाँ से ऊपर की रैंकें नहीं पहचान पाते हैं। देखो क्या होता है, मैं यहाँ से ऊपर वाली रैंक के ही चलो शुरू से ही बता देता हूँ। कांस्टेबल होता है, कांस्टेबल के कोई बैज नहीं होता है, ठीक है। अभी भी कई स्टेटों के अंदर दो फीती दी जाती है तो सीनियर कांस्टेबल होता है, ठीक है। पहले ये एक फीती, दो फीती, तीन फीती सीएपीएफ और सीएपीएफ के अंदर चलती थी। एक फीती का मतलब होता था लेस नायक, ठीक है। फिर उसके बाद में बनता था नायक, दो फीती लेने से। फिर तीन फीती लेने से वो क्या बन जाता था, हवलदार, ठीक है। तो पहले ये चलती थी एक फीती, दो फीती, तीन फीती। एक फीती मिलती थी पांच साल सात साल की सर्विस के पश्चात, फिर बारह साल की सर्विस के पश्चात, फिर ऐसे प्रमोशन होता जाता था कांस्टेबल से। अभी क्या है कि पैरामिलिट्री के अंदर ये एक फीती दो फीती दोनों हटा दी गई हैं और उसकी जगह पे क्या सीधा हवलदार बनाया जाता है कांस्टेबल के बाद, ठीक है। तो आप चाहे किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, लेकिन आपको रैंक के पता होनी चाहिए। एक अशोक स्तंभ, एक कैंची और एक डंडा। एक क्या है, कैंची और एक डंडा, ठीक है। ये डंडा है, ये ये किसकी वर्दी पे होता है, ये डीजीपी या फिर जॉइंट कमिश्नर, कमिश्नर, इन दोनों की वर्दी पे क्या होगा, एक अशोक स्तंभ होगा, एक कैंची हो गई और एक डंडा होगा, ठीक है। आईजी, आईजी अशोक स्तंभ की जगह आईजी जो रैंक का अधिकारी होता है उसका अशोक स्तंभ की जगह पर क्या आ जाता है, स्टार आ जाता है, ठीक है। बाकी कैंची और डंडा सेम रहता है, ठीक है। उसके पश्चात आ जाता है फिर डीआईजी। तो डीआईजी रैंक का जो भी अधिकारी रहेगा एक अशोक स्तंभ होगा और तीन स्टार होंगे, ठीक है। ये कौन हो गया, डीआईजी।
एक अशोक स्तंभ के साथ तीन स्टार। अभी यहाँ से नीचे अभी पूरा अशोक स्तंभ भी चलेगा। आईजी और डीजीपी में बस इतना ही फर्क है, आईजी के पास स्टार होता है और डीजीपी के पास में क्या होता है, अशोक स्तंभ होता है। ठीक है, अभी दो मान लीजिए स्टार है अशोक स्तंभ के साथ में, तो वो एसएसपी हो जाएगा। कौन हो जाएगा? एसएसपी हो जाएगा। अगर एक ही स्टार है तो एसपी हो जाएगा, अगर स्टार नहीं है तो एएसपी हो जाएगा, एडिशनल एसपी। और तीन स्टार हैं बिना चिंदी के, चिंदी किसको बोलते हैं? देखो ये रेड कलर की और ब्लू कलर की दो पट्टियां होती हैं, इनको बोलते हैं चिंदी। ठीक है, अगर मान लीजिए बिना चिंदी के तीन स्टार हैं तो क्या कौन हो जाएगा? डीएसपी। कौन हो जाएगा? डीएसपी। ठीक है, अगर मान लीजिए बिना चिंदी के दो स्टार हैं और एक स्टार है, तो इसका मतलब हो गया कि वह अधिकारी प्रोबेशन पीरियड में चल रहा है। किसके अंदर? प्रोबेशन पीरियड के अंदर। ठीक है, एक स्टार का मतलब हो गया अभी पहला साल कंप्लीट हुआ है प्रोबेशन पीरियड का, और दो साल का मतलब हो गया कि दो साल पूरे हो गए हैं, दूसरा साल पूरा होने वाला है, दो यानी दूसरा साल चल रहा है प्रोबेशन पीरियड का। ठीक है, पहला साल चलेगा तो यानी एक स्टार, दूसरा साल अगर प्रोबेशन का है तो दो स्टार, और आईपीएस लिखा हुआ होगा। ये देखो, ये सभी वर्दियों पे क्या लिखा हुआ है? आईपीएस लिखा हुआ है, आईपीएस लिखा हुआ है। ठीक है, जब भी आईपीएस अंडर ट्रेनिंग में होता है तो अगर पहला साल है प्रोबेशन पीरियड का तो उसको एक स्टार, नीचे आईपीएस का बैज दिया जाता है। अगर उसका दूसरा साल है प्रोबेशन पीरियड का तो दो स्टार दिए जाएंगे, नीचे आईपीएस का बैज लगा हुआ होगा। ठीक है, ये आईपीएस के बैज लगे हुए, लगे हुए होंगे। ठीक है, ये डिफरेंस हो गया किसका, एक प्रोबेशन पीरियड में आईपीएस अधिकारी और एक जो कंप्लीट कर चुका है वो आईपीएस अधिकारी। ठीक है, उसके बाद आ जाता है फिर से एसपी हो गया। ठीक है, एक स्टार और एक अशोक स्तंभ के साथ में ये हो गया। फिर एएसपी खाली अशोक स्तंभ और तीन स्टार में क्या हो जाएगा, डीएसपी, ऊपर मैंने बता दिया आपको। अगर तीन स्टार चिंदी के साथ में रेड कलर की, देखो रेड कलर की, देखो यहाँ पर चिंदी नहीं है किसी पर भी, तो ये देखो ये चिंदी, चिंदी है रेड कलर की, नीचे ब्लू कलर की चिंदी होगी, नीचे ब्लू कलर की चिंदी, ये देखो ये ब्लू कलर की चिंदी है। अगर चिंदी के साथ में तीन स्टार है तो कौन होगा, इंस्पेक्टर होगा।
कौन होगा? इंस्पेक्टर होगा। और चिंदी के साथ दो स्टार हैं तो सब इंस्पेक्टर होगा, और चिंदी के साथ एक स्टार है तो असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर होगा। ठीक है, ये पुलिस के अंदर रैंक चलती है। इसमें सीएपीएफ के अंदर क्या होता है, अगर बिना चिंदी के अगर तीन स्टार हैं तो असिस्टेंट कमांडेंट होगा, जो डायरेक्ट यूपीएससी से आते हैं। अगर अशोक स्तंभ है, प्रमोशन वाले भी होते हैं सब इंस्पेक्टर से, सब इंस्पेक्टर से भी एसी बनते हैं, ऐसा जरूरी नहीं है, लेकिन अधिकतर अभी यूपीएससी से भर्ती होने लग गए असिस्टेंट कमांडेंट। अगर मान लीजिए एक सिंगल स्तंभ है तो कौन होगा? डिप्टी कमांडेंट होगा, डिप्टी कमांडेंट होगा। अगर एक स्टार और जुड़ गया तो कौन हो जाएगा? कमांडेंट हो जाएगा, कमांडेंट हो जाएगा। ठीक है, अगर एक स्टार और जुड़ जाता है, दो स्टार अगर हो जाते हैं तो हो जाएगा सीनियर कमांडेंट। कौन हो जाएगा? सीनियर कमांडेंट हो जाएगा। दो स्टार और अशोक स्तंभ। उसके बाद में वही सेम, अगर तीन स्टार हो गए, तीन स्टार होने से क्या हो जाएगा? डीआईजी हो जाएगा। और एक स्टार और कैची अगर आ गई तो क्या हो जाएगा? आईजी हो जाएगा। और फोर्स के अंदर तीन पोस्टें चलती हैं, एसडीजी, एडीजी और डीजीपी। एसडीजी, एडीजी और डीजीपी तीनों के बैज हैं जो सेम रहेंगे। ठीक है, ज्यादातर फोर्सेज के अंदर डीआईजी रैंक से आईपीएस अधिकारी आना शुरू होते हैं। फिलहाल पहले कमांडेंट रैंक से ही आते थे, अभी डीआईजी रैंक से आने शुरू होते हैं। देखो एसडीजी, एडीजी और डीजीपी तीनों का बैज सेम रहेगा, एक अशोक स्तंभ, कैची और आईपीएस लिखा हुआ होगा। ठीक है, अशोक स्तंभ, एक कैची, कैची डंडे वाली कैची, ठीक है, और अशोक स्तंभ और आईपीएस लिखा हुआ होगा बैज पर। बैज पर क्या लिखा होगा? अगर आई आईपीएस अधिकारी होते हैं ज्यादातर DGP. DIG, IPS, non IPS दोनों प्रकार के हो सकते हैं। ठीक है, फोर्सेज के अंदर डीआईजी हैं जो जो डायरेक्ट एसी होते हैं वो भी प्रमोशन लेकर डीआईजी रैंक तक पहुंच जाते हैं। ठीक है, तो अगर आईपीएस है तो बैज पर आईपीएस लिखेगा, नॉन आईपीएस है तो उस जिस फोर्स में वो है उस फोर्स का नाम लिखेगा। ठीक है, ये हो गई पुलिस और पैरामिलिट्री से संबंधित आपकी रैंकें। अगर अभी भी किसी को डाउट रहा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं, उस पर अलग से एक वीडियो कभी बना दिया जाएगा।
इनकी गाड़ियां भी होती हैं भाई, गाड़ियों पर भी स्टार लगे हुए होते हैं। आप गाड़ी के, गाड़ी पर स्टार देखकर आप बता सकते हैं डीआईजी की गाड़ी है, आईजी की गाड़ी है, डीजी की गाड़ी है, ठीक है, या प्रेसिडेंट की गाड़ी है, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छे से रैंक समझ में आ गई होंगी। किसी दिन आर्मी की रैंक के भी मैं बताने की कोशिश करूंगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।